Hello student, this side Siddhi, welcome back to my channel. And जैसे कि मैं आप लोगों को बता रही थी कि हम लोगों की सीरीज स्टार्ट हुई है, तो हम लोग यहाँ पे ये देख रहे थे कि हमारे पूरे कंप्लीट इंडियन हिस्ट्री में हम लोगों को क्या-क्या टॉपिक्स और कितने-कितने टॉपिक्स को कवर अप करना है और क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। चाहे वो कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, टीचिंग एग्जाम, कोई भी एंट्रेंस, या कोई भी आप लोग अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, बी ए कर रहे हो, एम ए कर रहे हो, कोई भी कहीं से भी हिस्ट्री कर रहे हो, तो वो यहाँ वहाँ पर हर जगह आपको यही चीज़ें पढ़नी, चाहे IGNOU से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो, कोई भी यूनिवर्सिटी के लिए। ये हिस्ट्री जितनी भी मैं आपको यहाँ कराऊंगी हर एक चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है। इतना ही सिलेबस है और इतने टॉपिक को आपको कवर अप करना है। तो लास्ट वीडियो एक ऑलरेडी आज का हमारा पार्ट टू होगा। पार्ट वन में मैं ऑलरेडी एंशिएंट इंडिया में कितनी चीजें पढ़नी है वो सब मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। आज हम मेडिएवल इंडिया के बारे में पढ़ेंगे और उसकी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो स्टूडेंट लास्ट वीडियो मैंने आपको एंशिएंट इंडिया के बारे में बताया था, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, जिसमें हमने प्री हिस्टोरिक, प्रोटोहिस्टोरिक और हिस्टोरिक पीरियड किया था, जिसमें हमने प्री में स्टोन एज और कॉपर एज को डिस्कस किया था, ठीक है। पैलियोथिक, मिसोलोथिक, नियोलिथिक और कालकोलोथिक, ये सब हमें पढ़ना है। फिर मैंने आपको बताया था प्रोटोस्टोरिक पीरियड पढ़ना है, जिसमें इंडस वैली को कवर अप करना है, वैदिक पीरियड को कवर अप करेंगे। फिर मैंने आपको हिस्टोरिक पीरियड बताया था, जिसमें हमें आयरन है, जिसमें मगध, मौर्यंस, ये सब चीजें पढ़नी है। तो एक चीज और बताना मैं उससे मैं भूल गई थी। तो स्टूडेंट एक दो चीज और है कि हमें इसमें दो रिलीजन के बारे में भी पढ़ना है, ठीक है। दो रिलीजन भी हैं जो हमारे एंशिएंट के टाइम पे थी, वो कौन कौन सी अब आप लोग लिख लो। सबसे पहला आप लोगों को पता है बुद्धिज्म, बौद्ध धर्म के बारे में भी हमें पढ़ना है यहाँ पर इस एंशिएंट में, और जैनिज्म, ठीक है, बौद्ध और जैन धर्म को हमें ये पढ़ना है। तो ये दो रिलीजन है जो हमें एंशिएंट इंडिया में भी कवर अप करना है। क्लियर हो गया? तो मैंने आपको बताया था हर्षवर्धन डायनेस्टी लास्ट होती है डायनेस्टी, और उस जो 712 एडी तक हमारा हिस्टोरिक पीरियड चलता है। अब हमारी एंट्री हो जाती है मेडिएवल इंडिया में, प्राचीन मतलब मध्यकालीन भारत में। अब हमारी एंट्री कहाँ पे हो गई है? प्राचीन भारत से मध्यकालीन भारत में हम लोगों ने एंट्री ले ली है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ कि मेडिएवल इंडिया में हम लोगों को क्या-क्या चीजें पढ़नी है। तो स्टूडेंट बहुत ही ध्यान से समझना, जो हमारे मेडिएवल इंडिया है ये भी हमारे दो हिस्सों में बटा हुआ है, ठीक है, दो हिस्सों में बटा हुआ है। पहला तो आप लोगों का, एक मिनट कलर चेंज कर लूं ताकि आप लोगों को दिखाई दे। तो देखो मेडिएवल इंडिया जो हमारा मध्यकालीन भारत शुरू होता है वो हमारे, मैंने आपको बताया था कि हर्षवर्धन डायनेस्टी खत्म हो गई, वहां से शुरू होता है। तो हमारे जो मेडिएवल इंडिया है फ्रेंड्स वो दो हिस्सों में बटी हुई है, ठीक है। तो उससे पहले मैं आपको एक चीज ये भी बता दूं कि हमें जो चीजें करनी है वो वो जो मध्यकालीन भारत में हमें करनी है। एक दो हिस्से में क्या क्या बटी थी, एक तो हमारे नॉर्थ इंडिया में बटी हुई है और दूसरा हमारा साउथ इंडिया में ये बटा हुआ है, ठीक है। ये दो हिस्सों में हमें इस मेडिएवल इंडिया को कवर अप करना है। दूसरी बात मैंने आपको बताया कि हर्षवर्धन की जो ये बात थी, ठीक है, हर्षवर्धन जो हमें यहाँ पे करना है, जो लास्ट था हमारा एंशिएंट में, उसकी कैपिटल क्या थी, कन्नौज, ठीक है, उनकी कैपिटल थी कन्नौज, लिख लेना आप लोग, उसकी कैपिटल थी कन्नौज। तो अब यहाँ पे इसके लिए कुछ स्ट्रगल किए, कुछ यहाँ पे ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था, ठीक है। तो ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था जिस, और उन लोगों को ये लड़ाई क्यों लड़ी गई थी, क्योंकि उन लोगों को ये कन्नौज चाहिए था, ओके। तो देखो ये कन्नौज चाहिए था, तो उसके लिए क्या हुआ फ्रेंड्स, कन्नौज को पाने के लिए यहाँ पे ट्रीपार्टाइट हमें स्ट्रगल पढ़ना है, ठीक है, लिख लो ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल, ठीक है। ये ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था जो हमें यहाँ पे डिस्कस करना है। ये क्यों हुआ था, कन्नौज को पाने के लिए, उसको अपनी कैपिटल बनाने के लिए ये लड़ाई हुई थी। तो ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल जो हुआ था वो किस किस के बीच में हुआ था फ्रेंड, पहला हुआ था पल्लास के बीच में, ठीक है, तो पहला हुआ था पल्लास के बीच में, दूसरे जो थे वो थे प्रतिहारास। ये सब लोग फ्रेंड्स आप लोग नोट डाउन कर लेना, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तीसरा जो हुआ था वो थे हमारे राष्ट्रकूट, ठीक है, राष्ट्रकूटास थे जिनके बीच, ये तीन के बीच में क्या हुआ था, लड़ाई हुई थी, त्रिपार्टाइट स्ट्रगल हुआ था, जो हमें डिस्कस करेंगे हम आगे की वीडियो में। अभी आप बस मैं इंट्रो दे रही हूँ आप लोगों को, तो ठीक है। मैंने अभी आपको बताया जो हमारा मेडिएवल है, ठीक है, उसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। मेडिएवल जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि हमें इसमें नॉर्थ और साउथ में, नॉर्थ में और साउथ में ये दो हिस्से में ये बटा हुआ है। तो देखो हमें जो नॉर्थ में पढ़ना है स्टूडेंट, तो नॉर्थ वाले हिस्से में यहाँ पे हम लोग जो कुछ बातें जानेंगे, यहाँ पे हम लोग राजपूत के बारे में पढ़ने वाले, राजपूत और पृथ्वीराज चौहान के बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे। पृथ्वीराज चौहान आए, उनकी पूरी बातें पढ़ेंगे, यहाँ पे ये सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। साउथ में अगर आप बात करेंगे तो यहाँ हम लोग चोला के बारे में डिस्कस करेंगे, दिल्ली सल्तनत के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और देख लेते हैं क्या क्या दिल्ली सल्तनत के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये सब टॉपिक आप लोग लिख लो। नेक्स्ट जो हम लोगों को करना है, फिर हमारे मुगल एम्पायर आएंगे, उनके बारे में डिस्कस करना है, ठीक है। ये सारी बातें हमें अपने मेडिएवल के अंदर पढ़नी है। क्लियर हो गया फ्रेंड्स? तो मेडिएवल के अंदर ये सारी बातें पढ़नी है। और मेन इंपॉर्टेंट जो बात है वो क्या है कि हमें इसके अंदर जो है क्या पढ़ना है, दो हमारे यहाँ पे हमले हुए थे, इन्वेजन हुआ था। पहला एक तो अरब का इन्वेजन हुआ था, वो डिस्कस करना है। दूसरा जो हुआ था टर्किश इन्वेजन, ठीक है, तुर्की जो कुतुब, जो मोहम्मद गौरी और मोहम्मद बिन जो गौरी थे उनके बीच में, और मोहम्मद गजनवी जो थे उन्होंने ये हमला किया था ताकि वो दिल्ली सल्तनत को पा सके, दिल्ली सल्तनत को स्टैब्लिश कर सके, हराना है। तो ये जो टर्किश का जो हुआ था, जो मोहम्मद गौरी थे, ठीक है, मोहम्मद गौरी, इन्होंने क्या करा था, ये बैटल किया था किसके साथ, पृथ्वीराज चौहान के साथ मिल करके, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान के साथ मिल करके उन्होंने ये बैटल किया था। और यहीं से फिर इन लोगों ने बैटल जीत ली और यहीं से दोस्तों हमारी दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है। इससे पहले का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आप लोगों को, ठीक है। जब हमारे यहाँ पर मध्यकालीन भारत में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में जो लड़ाई हुई थी, जिसको हम लोग बैटल ऑफ तराइन के नाम से जानते हैं, किसके नाम से, बैटल ऑफ तराइन, ठीक है। दो बैटल हुई थी, battle of Tarain first and second. ये जो पहली हुई थी वो हुई थी 1191 में और जो दूसरी हुई थी 1192 में हुई थी। क्लियर हो गया। तो ये बैटल पहले वाले में पृथ्वीराज चौहान जीता था, लेकिन दूसरे वाले में मोहम्मद गौरी जीत चुका था। तो यहीं से फिर अब हमारा क्या है, दिल्ली सल्तनत स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि यहीं पे मोहम्मद गौरी जीत जाते हैं और दिल्ली सल वहीं पे पृथ्वीराज चौहान खत्म हो जाता है, ठीक है, उसकी अब खत्म हो जाती है। तो वो उसके बाद हम लोग दिल्ली सल्तनत आएगा, जिसका टाइम पीरियड आप यहाँ देख सकते हैं 1206 से लेकर के 1526 तक दिल्ली सल्तनत का राज चलने वाला है। इसके अंदर दोस्तों हम लोगों को कुछ पांच रूलर, पांच डायनेस्टी के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला अगर आप लोग देख रहे हैं जो कुतुबुद्दीन ऐबक है, जिसको हम लोग जानते हैं किसके नाम से, स्लेव डायनेस्टी के नाम से। पहली डायनेस्टी होगी स्लेव डायनेस्टी। दूसरा जो रूलर होंगे वो अलाउद्दीन खिलजी हैं, जिसे हम बोलते हैं खिलजी डायनेस्टी। पहला जो था वो स्लेव डायनेस्टी, दूसरा खिलजी डायनेस्टी, तीसरा तुगलक डायनेस्टी, चौथा जो हम पढ़ेंगे सैयद डायनेस्टी, और जो लास्ट होगा वो होगा लोधी डायनेस्टी। तो 1206 से लेकर के 1526 तक हमें पूरे दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ना है, जिसके अंदर ये पांच हम लोग डायनेस्टी को कवर अप करने वाले हैं। नेक्स्ट हम लोग जो आप लोग यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड, जो चौथी है आप लोगों की सैयद डायनेस्टी, ठीक है। सैयद डायनेस्टी में फ्रेंड यहाँ पे दो किंगडम आए थे हमारे, ठीक है, वो लिख लो आप लोग। दो साम्राज्य के बारे में हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। यहाँ दो साम्राज्य बटे थे। पहला आप लोगों का जो था वो था विजयनगर एम्पायर, ठीक है, जो हिंदू रिलीजन के लिए बनाया गया था, और जो दूसरा था जो वो था बहमनी एम्पायर, ठीक है। एक मिनट दोबारा लिख लेते हैं।
ठीक है, पहला क्या था? विजयनगर एम्पायर बनाया गया। कब? याद रखना, सैयद डायनेस्टी के टाइम पीरियड पे ये दो एम्पायर बनाए गए, Vijayanagar empire and Bahmani empire. Bahmani Muslims के लिए बनाए गए और विजयनगर हिंदू के लिए बनाए गए। क्लियर हो गया? ये दोनों एम्पायर हम यहाँ पे पढ़ेंगे, ये दोनों किंगडम हम यहाँ डिस्कस करेंगे। नाउ फ्रेंड्स, जो लोधी डायनेस्टी देख रहे हैं, इसका टाइम पीरियड 1451 से लेकर के 1526 तक था। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों कि इब्राहिम लोधी, ठीक है, इब्राहिम लोधी और किसके बीच में वर्सेस बाबर के बीच में बैटल होता है, ठीक है, जिसे आप लोग जानते हैं फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के नाम से। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत के नाम से हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पे एक बैटल हुआ था, यही बैटल ऑफ पानीपत, जो कि इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच में हुआ था। और यहाँ जो लड़ाई हुई फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में, यहाँ पे विजय जो हुई थी वो हुई थी बाबर की। यहाँ पे कौन जीता था? बाबर जीता था। और यहीं से दोस्तों हमारा क्या आ जाता है? मुगल डायनेस्टी। बाबर आता है और उसने मुगल डायनेस्टी को क्या कर दी? उसकी स्थापना कर दी। यहीं पे दिल्ली सल्तनत हो जाता है खत्म और अब हमारी एंट्री होगी मुगल डायनेस्टी में। उसका टाइम पीरियड आप लोग देख सकते हैं 1526 से लेकर के 1707 में। यहाँ पे हमें किस किस रूलर के बारे में पढ़ना है? बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। औरंगजेब हमारे लास्ट रूलर है 1707 में। इनके बाद हमारी क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है हमारी मुगल डायनेस्टी। इससे पहली वाली वीडियो में जो इंट्रोडक्शन में मैंने डिस्कस किया था, वहां भी मैंने आपको क्या एक ट्रिक बताया था कि आपको ये बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां की एक ट्रिक है जो आपको याद होनी चाहिए। वो क्या थी फ्रेंड? वो थी बादशाह के, B H A J S H A, बादशाह। आपको बादशाह की जगह वहां डी की जगह बस जे लगाना है, बादशाह। ये ट्रिक है जो आप लोगों को याद होनी चाहिए, क्योंकि हर एग्जाम में ये सीक्वेंस जरूर पूछता है कि बाबर आया या अकबर पहले आया, हुमायूं आया या शेरशाह सूरी पहले आया। ठीक है, यहाँ पे आपको याद रखना है कि हुमायूं और अकबर के बीच में कौन, शेरशाह सूरी भी आए थे, तो ये भी आप लोग लिख लेना, शेरशाह सूरी भी आया था। ठीक है, तो ये बादशाह के इंपॉर्टेंट ये आपको याद रखने हैं। और जो यहाँ पे हम लोगों ने अभी देखा है मुगल डायनेस्टी के कौन है, ये जितने भी रूलर हैं ये अर्ली मुगल्स हैं। ठीक है, एक लेटर्स मुगल भी हम लोगों को पढ़ना है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन कुछ बातें पढ़ लेंगे। जिसका लास्ट रूलर था बहादुर शाह सेकंड। ठीक है, बहादुर शाह सेकंड है जो लास्ट रूलर है, जिनका टाइम पीरियड था 1857 तक। तो यहीं पे फिर हमारी Medieval history खत्म हो जाती है दोस्तों। ठीक है, मध्यकालीन भारत हमारा यहीं पे क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। हमारे पूरे मेडिएवल इंडिया में हमें इतना ही पढ़ना है। क्लियर हो गया? नाउ अब हम आगे आगे मॉडर्न इंडिया के बारे में, ये हमारा लास्ट होगा मॉडर्न इंडिया। ठीक है, हमारा जो आधुनिक भारत है जो 1707 से लेकर के पूरे 1947 सबसे बड़ा जो हमें सबसे ज्यादा जो सिलेबस है फ्रेंड्स आपको यही मॉडर्न इंडिया से पढ़ना है, जिसमें हमें revolt of 1857, Indian national movement, ठीक है, हमारे पूरे गांधीयन एरा पढ़ेंगे, जितनी भी चीजें हुई थी, ठीक है, गांधी का एरा जिसमें सारी चीजें, सत्याग्रह मूवमेंट, क्विट इंडिया मूवमेंट, ये सब कुछ। और ये फ्रेंड जो हमारी जितनी भी हिस्ट्री है ये कंटिन्यू कब तक चलती रहती है, जब तक पंडित जवाहरलाल नेहरू की क्या डेथ नहीं हो जाती है, जब तक वो मर नहीं जाते तब तक हमारा ये इतिहास चलता रहता है और हिस्ट्री 1964 तक चलती रहती है। क्लियर हो गया? तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं हमें क्या-क्या Modern History में पढ़ना है। यहाँ पे हम लोग कुछ मराठा के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है, गांधी एरा के बारे में भी पढ़ेंगे, जितने भी गांधी के मूवमेंट आए थे वो पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पर। क्लियर हो गया? यहाँ पे हम लोग कुछ गवर्नर जनरल्स के बारे में भी जानेंगे, गवर्नर जनरल कौन-कौन था वो सारी बातें हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। Revolt of 1857, Indian national movement जो हुआ था वो सब कुछ, और ऐसे करते करते लास्ट जो हमारा होगा वो क्या होगा, वो होगा माउंटबेटन प्लान, जो कि 1940-60 में आया था, ठीक है, यहीं तक इंपॉर्टेंट है, माउंटबेटन प्लान तक आप लोगों को करना है। तो यहीं पे हमारी पूरी कंप्लीट हिस्ट्री खत्म हो जाती है, जितना हम लोगों को पढ़ना है। क्लियर हो गया? तो ये था हमारा पूरा सिलेबस दोस्तों, एंशिएंट से लेकर के Modern History तक का। I know थोड़ा ज्यादा है, लेकिन एंशिएंट मेडिएवल में उतना सिलेबस नहीं है, बट मॉडर्न बहुत ही ज्यादा है कवर अप करने के लिए। तो ये पूरी की पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो तो जरूर जरूर मुझे कमेंट करके बताना ये वीडियो कितनी हेल्पफुल रही, कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक करो, शेयर करो ज्यादा से ज्यादा। चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल पे नए नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी अपलोड हो तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिले और आप लोगों को time to time upload video पता चले कि हाँ अब हमारी ये क्लास डेली आप लोगों को अभी जब भी वीडियो अपलोड होती है रात के 10 बजे होती है फ्रेंड। Telegram Channel भी है, पीडीएफ चाहिए, कोई भी डाउट हो सबका Telegram Channel लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ, हिंदी में भी मैंने इंट्रोडक्शन बना रखा है, वो हैंड रिटन नोट्स में बना रखा है। अगर आपको वो देखनी है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, उस वाले इंट्रोडक्शन को देख लो। अगर आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट एंशिएंट से लेकर के मॉडर्न तक में कितने टॉपिक को कवर अप करना है समझ में आ गया तो कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मुझे लगे कि हाँ मेरी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही है, मेरा समझाना और मेरे समझाने का तरीका आप लोगों को पसंद आ रहा है। अगर आप लोग चाहते हैं कि इस सीरीज को कंटिन्यू रखूँ और ये सारे टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, ताकि मैं जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए वीडियोस लेके आ सकूं। वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई होगी, लेकिन आप लोगों को टॉपिक क्लियर करना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था मेरे लिए। ओके, आज की क्लास में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो कमेंट जरूर करना। Thank you for watching. खत्म कर लिया ना?